नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, विपक्षी गठबंधन इंडिया को बड़ा झटका लग सकता है। बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि जयंत चौधरी और बीजेपी के बीच में डील पक्की हो गई है और कभी भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो सकता है। जयंत चौधरी की पार्टी एनडीए में शामिल हो सकती है। तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. पिछले एक दिनों, एक दो दिनों से लगातार इस बात की चर्चा चल रही थी, पर अब क्या डील पक्की हुई है, क्या कुछ चल रहा है?
देखिए, पीछे जो तस्वीर देख रहे हैं हम लोग, ये देखिए जयंत चौधरी यहाँ खड़े हैं और काफी जोश और खरोश से पटना में तो बेंगलुरु में, मुंबई में, दिल्ली में मीटिंग्स पे मीटिंग्स हुई, लेकिन ढाक के तीन पात, अभी चुनाव की घोषणा हुई नहीं, सारे जो यूपीए में बाहर से जो लोग आ रहे थे, ये गठबंधन छिन्न भिन्न होता चला जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी एक प्लान के तहत पूरी तरीके से विपक्ष को डीमोरलाइज करने के लिए क्या आपकी हिम्मत को ही तोड़ दे चुनाव से पहले, नई रणनीति पे मालूम चल रहा है। आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू से बातचीत हो रही है, अकाली दल वापस आ रहे हैं और अभी यूपी जहां 80 सीटें हैं वहां एक बहुत बड़ा खेला कांग्रेस पार्टी, अखिलेश यादव और जयंत चौधरी, ये रालोद, आरएलडी, इन लोगों के बीच सामंजस्य नहीं बैठ पाया तो ये आपस में ही लड़ गए। कांग्रेस पार्टी के कंफ्यूजन की वजह से सारे नेता हतप्रभ है कि भाई क्या किया जाए। कांग्रेस पार्टी कभी सिग्नल देती है कि भाई बीएसपी के साथ चले जाएंगे, कभी सिग्नल देती है कि भाई इधर भी जाएंगे। तो अखिलेश यादव के साथ तो कोई बातचीत हो नहीं पाई, तो अखिलेश यादव ने बाकायदा यह घोषणा कर दिया कि जयंत चौधरी के साथ हमारा गठबंधन हो गया, हमने 7 सीटें दे दी। अब जो नई खबर आ रही है कि वो पलटी मार गए हैं। सिर्फ राजनीति में आजकल पलटी मारों का दौर चल रहा है, तो जयंत चौधरी ने भी पलटी मार दी है और वो भारतीय जनता पार्टी के साथ आ रहे हैं। क्या निगोशिएशन हुआ है, क्या शर्तें जिसके ऊपर फाइनलाइज हो रहा है पूरा मसला, ये मसला फाइनल हो रहा है कि कहां आप देखिए 7 सीटें दे रही थी अखिलेश यादव, यहां पे लोकसभा में सिर्फ 2 सीटें दी जा रही है, सिर्फ 2 सीट, मथुरा और बागपत। इन दोनों सीटों पे आरएलडी के उम्मीदवार खड़े होंगे। लेकिन यह पूरा का पूरा एक बुके है ऑफर का, सिर्फ सीट का नहीं है। यह कहा गया कि एक व्यक्ति को राज्यसभा भी दिया जाएगा, लोकसभा में दो सीटें जहां चुनाव लड़ेंगे ये लोग, एक सीट राज्यसभा में दिया जाएगा, एक लेजिस्लेटिव काउंसिल में दिया जाएगा यूपी में, और उत्तर प्रदेश सरकार में एक व्यक्ति को मंत्री पद दिया जाएगा आरएलडी से, और वो एनडीए में शामिल हो जाएंगे।
लोकसभा भी दिया जाएगा,
तो ये बुके इनको दिया गया है। अब ये निगोशिएशंस हो गया और ये बात ये फाइनल हो गया। एक दो दिन के अंदर जो एग्जैक्ट टाइम होगा, जो भारतीय जनता पार्टी टाइमिंग पे बड़ा भरोसा करती है,
टाइमिंग तो 14 फरवरी है क्योंकि राहुल गांधी की यात्रा यूपी में एंट्री लेने जा रही है।
यस, तो वो जो है इसका मतलब आप समझिए, वो जहां जहां जा रहे हैं वहां वहां गठबंधन के लोग जो है बाहर निकल रहे हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए इसकी घोषणा कर दी जाएगी। अब जयंत चौधरी के बारे में अब देखिए, जैसे खबर आई कि भाई निगोशिएशन चल रहा है, अखिलेश यादव ने यह नहीं कहा कि भाई कोई ये खबर जो है वो झूठी है, या जयंत चौधरी आकर के ये नहीं कह रहे हैं कि खबर झूठी है। उन्होंने अपने प्रवक्ता को सामने किया, वो कह रहे हैं कि भाई देखिए राजनीति में कोई दोस्त परमानेंट नहीं होता, कोई दुश्मन परमानेंट नहीं होता है, सब दरवाजे सारे ऑप्शंस खुले हुए होते हैं।
लेकिन शिवपाल यादव, डिंपल यादव, कई लोगों का बयान आया, कह रही है कि बीजेपी की ये साजिश है, अफवाह फैलाई जा रही है, जयंत चौधरी साथ में है।
देखिए भाई ये साजिश है, अफवाह है, तो इस साजिश और अफवाह को खत्म कौन करेगा? जयंत चौधरी करेंगे। जयंत चौधरी के पार्टी के लीडर कहेंगे, उसके पार्टी के लीडर आकर के कह रहे हैं कि देखिए हमें चार का ऑफर दिया गया है, सारे ऑप्शंस हमारे जो है खुले हुए हैं, हम किसी से भी बात करें, हमारा कोई जाति दुश्मनी बीजेपी से नहीं है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो नकार नहीं रहे हैं राजनीति में। भाई आप ये बताइए कि भाई आपको एक बजे रात तक कमलनाथ ने वेट कराया, सीटें नहीं दी, बेइज्जत करके भेज दिया, तो ये खबर आई, इसको कंफर्म किसने किया? अखिलेश यादव खुद सामने आए कि भाई हमारी बेइज्जती हो गई, हमारा ये हो गया, हमारा वो हुआ। तो अगर आप ये कह रहे हो कि भाई अफवाह है, तो फिर आपको तो जयंत चौधरी को कहना चाहिए भाई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लो, क्लैरिफिकेशन दे दो, अपने किसी प्रवक्ता को कहो। तो प्रवक्ता आकर के तो कह रहा है कि भाई हमारे सारे ऑप्शन खुले हुए हैं, इसका मतलब है कि डील जो है वो पक्की हो गई है। अब ये सवाल ये भी है कि डील टूटा क्यों? अखिलेश यादव जरूरत से ज्यादा चालाकी करने में लगे हुए थे, सात सीटों की घोषणा कर दी और ये बता रहे कि भाई सात सीट के ऊपर कौन-कौन लड़ेगा नहीं लड़ेगा वो नाम हमें दो, और उसमें भी तीन पे तुम लड़ो, चार पे हमारा व्यक्ति होगा, सिंबल तुम्हारा होगा। अब आप ये समझिए, तो जयंत चौधरी के सामने एक ऑप्शन था कि भाई मैं क्या करूं, पिछली बार आप देखिए जयंत चौधरी, वो कुछ फिल्मों में आप देखिए मेन एक्टर तो कुछ और होता है, साइड एक्टर का भी बहुत अच्छा रोल होता है। तो Jayant Chaudhary is a good side actor, वो लीड रोल में आएंगे, एक भी सीट नहीं जीतेंगे। उनको समझ में आ गया कि भाई ये जो सर्वे वगैरह देखिए, ऐसा हाहाकारी सर्वे आ रहा है कि गला सूख जा रहा है विपक्ष के नेताओं की, उनको समझ में नहीं आ रहा है। अभी जब हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वो आज तक वाले, वो इंडिया टुडे वाले वो सर्वे कर रहे हैं, वहां कांग्रेसी और विपक्ष के सारे लोग लड़ पड़ जा रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि तुमने जो है ये सर्वे जो है मोदी के कहने पे किया है, तो वो क्लीन स्वीप कर रही है।
कई राज्यों में तो बीजेपी क्लीन स्वीप कर रही है।
तो भाई नेताओं को तो मालूम है, अब भागते भूत की लंगोटी ही सही, अब सात सीटों पर लड़के सातों हार जाओ, ये अक्लमंदी है, या फिर दो लड़ो दो जीतो, एक अपने व्यक्ति को मंत्री भी बना दो, एक राज्यसभा भी फिक्स कर लो, ये क्या फायदेमंद होगा? फायदेमंद क्या होगा? ये लड़ाई सिर्फ राजनीति, सिर्फ कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा सिर्फ उससे नहीं होता, पार्टी के लिए क्या बेहतर है। तो आप एक, एक को आप मंत्री भी बना दोगे अपनी पार्टी से, एक को राज्यसभा भी भेज दोगे, दो सांसद भी आपके हो जाएंगे। तो जीत को देखते हुए, पब्लिक मूड को देखते हुए, और अकेले तो जयंत चौधरी भी लड़े, हार गए, जीते तो नहीं, उनके पिताजी बड़े लीडर थे, वो भी हार गए अपने आखिरी समय में, तो वो तो अकेले जीत नहीं सकते। और दूसरी बात कि जाट की राजनीति वो करते हैं, किसानों की, वो गांव-गांव जाते हैं, वहां कहते हैं भाई अखिलेश के साथ क्यों जुड़ो, अखिलेश के साथ आप क्यों जा रहे हो? तो एक बार दो बार जो है आप जो है चकमा खा गए, आप हार गए, आपको समझ में आ गया। तो अब इनको समझ में आ गया है कि भारतीय जनता पार्टी की लहर है, ये प्रभु श्री राम जो है, उसके बाद फिर श्री कृष्ण का,
पहले बयानबाजी चलती थी कि शेरवानी सिलवाया जाएगा, मतलब सिलवाने की तैयारी हो गई है।
अब तो सिलवाना के जो है काम चालू हो जाएगा। और जो मैंने कहा फिर से मैं बताता हूं, दो सीट पे सात सीटों को ठुकरा के, और ये सिर्फ जयंत चौधरी के लिए नहीं, यूपी के लिए नहीं, पूरे देश के विपक्ष के लिए एक सिग्नल है कि माहौल कैसे बदल रहा है।
लेकिन एनडीए का कुनबा जिस तरह से लगातार बढ़ रहा है, जो आपने बताया कि चंद्रबाबू नायडू की भी कल दिल्ली में देर रात तक अमित शाह से मुलाकात हुई है, अकाली दल के भी शामिल होने की खबर है, और आपने जयंत चौधरी की पूरी अंदर जो कुछ डील चल रहा है वो आपने बताई है, तो विपक्षी गठबंधन के लिए बहुत बड़ा झटका हो जाए
देखिए, आप विपक्षी गठबंधन है कहां? मैं तो बार बार कह रहा हूं, ये तस्वीर में ही सिर्फ है, ये फोटो टांगने के लिए है, माला चढ़ा दीजिए उस इंडिया गठबंधन के ऊपर, क्योंकि अब ये इंडिया गठबंधन रहा ही नहीं।
है ना, ये तस्वीरों में तो नजर आया।
इंडिया गठबंधन बचा कहां? अब तो ये ओल्ड यूपीए बच गया। अभी दिल्ली के बारे में फैसला हो जाएगा तो मामला खत्म।
ये सारी चीजें जो हैं ये बता रहा है कि आप 2024 के चुनाव को पहले ही हार चुके हैं और जो कोई भी जहां कहीं भी कुछ अपोजिशन सामने नजर आता है, मालूम चलता है वो टूट जाता है। बिहार में टूटा, आप देखिए बेचारे शरद पवार को कितना बड़ा झटका लग गया, घड़ी छीन के लेकर भाग गए अजीत पवार। अब वो अपने घर में लगाएंगे घड़ी, और सिर्फ घड़ी ही लेकर के नहीं जा रहे हैं, ये तो शिंदे से ज्यादा खतरनाक है, वो तो पार्टी ऑफिस के ऊपर भी कब्जा कर लिए, वो भी कब्जा हो गया उनका। तो ये जो मुझे लग रहा है कि ये जो बीच-बीच में जो साइकोलॉजिकल गेम चल रहा है, अभी जयंत चौधरी की खबर आ गई, फिर अकाली दल की खबर आ जाएगी, फिर हरियाणा में कुछ हो जाएगा, फिर आंध्र प्रदेश में कुछ हो जाएगा, फिर क-, म-, म-, केरल में कुछ हो जाएगा, तमिल, ये शॉक ट्रीटमेंट कर रहे हैं, खेल खेल रहे हैं विपक्ष के साथ प्रधानमंत्री मोदी।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो विपक्षी गठबंधन इंडिया को बड़ा झटका लग सकता है। चंद्रबाबू नायडू ने भी कल देर रात तक अमित शाह से मुलाकात की थी, तो वहीं अकाली दल के भी एनडीए में शामिल होने की खबर है। तो वहीं बड़ा, बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से सामने आ रही है, जहां जयंत चौधरी बीजेपी के साथ जा सकते हैं। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital TV.